हलो एब्रोवन, आई होप सारे जाने वदिया होंगे, ठीक ठाक होंगे ते अपनी IELTS प्रेपरेशन बहुत चंगे तरीक के नाल तसी कार रहे हूं आज दे इस पर्टिकुलर वीडियो दे विच मैं कुछ पोइंट्स डिसकस कारने सी जो की IELTS रीडिंग दे बारे हैं आज पोइंट्स में भी बहुत सिंपल होंगे, कॉमन होंगे, शायद तसी पहला भी सुने होंगे बिट कई वार सिंपल होंग करके ही अपन उनों पोइंट्स नों इगनूर करते ने हैं जो के पन नहीं करना, मैं थो नों एक बर दुबारा रिमाइंट करान वास्ति ए वीडियो स्पेशली बना रही हैं देखे जावे तो बहुत सिंपल चीज़ा नाल तसी कुछ की चीज़ा और्गनाइज करके अपनी IELTS रीडिंग देवेचो बैंज कुर बहुत अच्छा ला सकते हूं विदाउट ओखे होके की हो नी रहा हाना मैं तो टाइम नी मैनेज हो रहा है मैं तो मैनो पता नहीं की वे या क्वेशन स्वाल करन दा रॉकेट साइंस कुछ भी नहीं हैगी या कोई भी टीचर थो नो एह जा कोई मैजिकल वे नहीं दा सकदा जेदेना थड़े 9 out of 9 बैंज आ सकेंड थो नो मेनत करनी पोगी इत्सकी टू एवरी सिक्सेस मेनत जरूरी है कुछ को पोईंट्स कुछ को स्मार्ट वर्क जिनू गया सकदें तुसी करके डेफिनेटली एक वधिया तरिक्के ना कि मैं प्रिपेर करना अपनी आयल्स नू ओदा अपा थोड़ा अज डिसकस करांगी आपनी आयल्स दे एक्जाम वास ते दिन डेफिनेटली दू सब्सक्राइब देचनल वीडियो नू लाइक कर देऊ ऑसो देच्छानो बाकी स्टूदिंट्स तक वी वीडियो पान सके एंड व देच्छानों भी मोटिवेशन मिल दे रहे होर वीडियोस परनाणडी सो नाव लेट्स केट स्टाटेंड सो दो वेरी फर्स थेंग जोद भी तुसी अपनी आयल्स रीडिंग स्टार्ट करनी है उदा टाइटल है जो ओ तुसी बहुत चंगी तरीकिन पाढ़ना आया ते उदा सब्टाइटल ही कि वहर अपा इनी हरी छुने है जोद आपनो आयल्स पैसेज एक्ञापिक तॉस टाइम अपना फटाफट इद्धा हो जाना था कि फटाफट क्वेशन देखला मैं फटाफट देखला मैं की की आया की कुछ आया परगरफ पढ़के फटाफट मैं अपना टाइम मैंनेज करला एक वी सेकन मेरा वेस्ट ना हो जे जिस टॉंट थोड़े पैसेज था टाइटल थे सब्टाइटल बहुत इंपोर्टन ने एदे बेसेज थे ही थो नो लिटल बिट आइडिया हो जुगा कि थोड़ा पैसेज एट लिस्ट है किस टॉपिक तेया एजीज फाइंड आउट करने बहुत इंपोर्टन था फिर उस बेस थे तुस पैसेज पढ़के पते नहीं लग रहा हुंदा कि पैसेज गल की कर रहा है इनी हार्ड वोकाबलरी हुं दिया थोड़ा ओधा आइडिया लेंड वास्ते इंपोर्टन था तुसी अपने पैसेज था टॉपिक ओधा टाइटल और अधा और यह कुछ सब्टाइटल की हुंद जिना स्टूडेंट्स नो नहीं पता टाइटल दे नीचे कुछ दो तेन लाइन्स छोटे जी पराग्राफ बनाके तितिया हुंदा टाइटल दे बिल्कुल नीचे हुं दियाने हुं उन्हों पास अब टाइटल कहने हुं ओवे लिटल बिट आपनू आइडिया दे रहा पैसेज दे विच गल किस चीज दी किती जा रही है। तो मेक शार एचीज नो कदे स्किपनी गारना। नेक्स्ट गल करिये आप पांजे ता ओ ए हा नेक्स्ट पॉइंट कि रीड दे क्वेशन बिफोर रीडिंग यर पैसेज। पैसेज स्टार्ट करन दो पहला अपना पॉटेंता क्योंकि एत लीस्ट थोनु फर्स्ट क्वेशन ओनली सिरफ फर्स्ट क्वेशन रीड करो तास इट हो जादा अगे जान दी लोड नीया थोनु फर्स्ट क्वेशन रीड करो और उदा लेटल बिट अपने आईडिया मान च रखो कि मैं लबना की ए अट-लीस्ट अप्लाइ हो सादिया सिर्फ लिस्ट फेडिंग्स नु छड़के ते विच परग्रफ कंतेंस थे फॉलॉग इंफर्मेशन उस देवेच अपा सब तो पहला फर्स्ट पैसेज पादना हुंदा जिमें ए परग्राफ पाद लिया ने उस तो बाच उदी हैडिंग लबन जान इस तो पता है किस चीज उनों आपनी क्वेशन अंपनेकी और लिखन वास थे मक pourquoi Ai ट अपनी क् forcément खणवास तो ए चीज नों द्याहर न रख्यए होई अ करता हैक निढ़ेशन शिफ्ट होना है जे अपने अगली गाल करिये देन अगला अपने कोल जड़ा पोइंट आ ओह गया सीक्वेंस होण सीक्वेंस दी गाल करिये जे अपन सी थोनु सब नू पता हूगाय चीज चलो जिनननो नई भी पता हूँ उनननो इस वीडियो जरी पता लग जोगी कि सारी अपनी रीडिंग आजो ओहो सीक्वेंस दे वेच हूँ दी या वट ड़स इत मीन फर एक्जमपल थोर डिकोल true false not given questions दे फर्स्ट question दा answer थोनो जिस location दे paragraph चे मिलिया बहाँ जादा chances उन्दे ने 90% chances उन्दे ने कि जड़ा second question आ ओहो फर एक्जमपल थोनो first paragraph चे true false not given दा first answer मिल गया जेड़ा third second true false not given होगा ओधा answer उस paragraph तो नीचे जे निया lines जे एक दो lines नीचे paragraph चोर हैगे ने chances ने कि थोनो उस तो नीचे नीचे answer मिलूगा या बी paragraph दी starting च मिल जूगा बहाँ chances ने कि एद्धा अग्गे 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 answers follow कर दे जान देने questions नो so एचीज बहुत easy कर दूगी थोड़ी पूरी reading नो थोड़ी locations ने विच confused हून दी लोड नीचे चीज लेगे एचीज सिर्फ list of headings नी obviously काम करूगी right या फिर list of researchers थोड़ी ज़ी थोड़ी ने काम करूगी क्यूँकि definitely बहुत जगामाधी list of researchers दे कि पूरा-pूरा बेखे लेसागने नी आपकी थोड़ा मुशकेला but बाकी questions दे ऴिच बहात chances दे लेकि sequence दे ज़ीच थोड़ी answers होनगी so इस चीज दा तुसी हर इंसान हर इंसान जो भी आयल्ट सखा रहा या या कोई टीचर है या कोई स्टूड़न्ट आ उधी हर जुबान टे एही गल हों दिया कि स्केमिंग करो scan करो keywords ना बट केमे इसकेमिंग तुसी केमे करनी या स्केमिंग न मतलब हुंदा या पैराग्राफ नो फटा-फट पाड़ना बट ओ थोड़ा एद्दा ना हुवे कि ओ थोड़ा कुछ पता ही ना हुवे ज़स तुसी रीडी कार रहे हूं थोड़ी स्केमिंग एद्दा नहीं होनी चाहिए कि तुसी पाड़ भी फटा-फट रहे हूं पट थोणू लिटल बिट पैराग्राफ बारे आईडिया हो रहे है थोड़े माइन देवेच ए चीज हमेशा याद रखनी है कि थोड़ा लिटल बिट आईडिया थोणू पता हो डिफिनिटली नहीं समझ साथ है आप कोई भी न समझ साथ है किस आपनो नहीं पता किस लेवल दी वकाब उस पैसेज चो हुवे ठीक है किसे बच्चे दे लेवल ये नो कट आ वकाब किसे दा बहुत अच्छा है थोड़ीसली इंग्लिश एक लर्निंग प्रोसेस हा इन्हो पा हमेशे हैं सिख दे रहने है ते ओस केस दे वेचे बट थोनो लिटल बिट एक आइडिया एक लाइन दिखती ओधा आइडिया ता तुसी समसा आदेव ना थोड़ा बात ओजी जरूर करो प्लीज समझो पेराग्राफ नो की लिख्या की होया अंडस्टैनिंग बहुत इ आपने को नेक्स्टैप आजान दा स्कैनिंग दे कीवर्ड सो जो तुसी पाड़ रहे हूं उस टाइम तुसी क्वेशन औरेडी पड़ेया हूया मैं अल्रेडी मेंशन किता हूं कि पहला कोईशन पाड़ना देन पैसेज पाड़ना जो थोड़ने कीवर्ड औरेडी पैसेज लिख्या हूया किया देन चोदो भी अपनों कीवर्ड पेस करांगे अपा हूं यहां फिर किते भी अपनों उद्दा नी किते गल लिखी हूई मिलोगी ता उत्थो बहुत त्या आनल चीजां पढ़नीया स्टार्ट करनीया ने एंड उत्थो फिगर आउट करना की आंसर की हो सकता है तो दे नेक्स थिंग इस तो ने नेक्स थिंग इस तो नो बहुत हल्प करोगी टाइम मैनेजमेंट दे विच जेड़ा नेक्स्ट पॉइंट हो तेक आल दे क्वेशन इन वन गो जदो भी तुसी पैसेज सॉल्व करना जो में फर्स पैसेज फॉर ने, एक फिल न्द ब्लैंक ने, एक वन वर्ड हो गें या फिर अपने को ट्ूफ उफ शॉल्स नॉट गिवन ने जो एस तेविच तो असे की करोंगे, अधवा नहीं है कि पहला ट्ूफ उफ उल्व कर ले, फिर फिल नद ब्लैंक तॉल्व कर ले, यह यून अध़ा या अ सारे question types, the first question at least पढ़के रखो, ओधा keyword at least अपने mind रखा के रखो, ते ओस keyword नो तुसी find out करो, पैसेज देविच, एज तो नो थोड़ा time manage करन चो बहुत help करूगी, at least एदा पता होगा कि हाँ, आ चीज दी मैंनो लोड, right, आ question है, so इत्थे मैं mark करनी आने चीज़ा, so ओस टाइम तो नो बहुत help करूगी, बाकि जी तो नो list of headings आ जान देने, ता list of headings वस्ते मैं हमेशन ही कहने है कि ये ता best ही चीज़ा, right, तो नो पूरा, ओधेश तो नो कोई chance नहीं लाणा, तो सी पूरा paragraph रीड करो, ओधा list of headings लभो, ते नाल नाल, पाकी questions भी read करके रखो mind देविच, जे ओना question चो कोई लागदा की answer आ गया, की location मिल गया, then definitely go for it, ता ओता होर भी चेती कम अपना हो जानता है, उस case देविच, so इस तरीक के ना, बहुत चोटियां चोटियां चीज़ाने, जे आपना एक वार remind करिये ना, चीज़ानू, ता ए है, की सबतो पहला टाइटल बहुत त्यानना पढ़ना है, after that आप अगल करिये, जे read करन दी, question read करन दी, ता उसी पहला question रीड करना है, फिर passage पढ़ना है, ठीक है, तो demand एक idea लेके चलियो, then passage देविच जायो, after that, sequence तुन देने सारे questions, so it will help you a lot, fourth thing is, skim and scan of keywords, समझा था मैं already, so skimming करनी है पहला, and फिर उस चीज़ी scanning करनी है, जित्थे अपनों keyword मिल गया, उत्थे त्यान ना पढ़के, अपने answer नो figure out करना, तुसी हो, sorry, and the last thing is, solve all the questions in one go, definitely, so these are some of the tips, you can say, techniques, कैसा दियो तुसी, या फिर कुछ जस्ट गलना सिगी है, चेड़ा, तुदे में तो ना शेर करना चौन दी सी बहुत कॉमन ने, बट बहुत असरदार ने, so, किसे भी चीज़ दे, जननना तुसी असर नहीं करूंगे, जननना तुसी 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 नो follow नहीं करूंगे, you know, तुनो नहीं पता लगूगे, तुसी दे पावर, so, follow these things, apply करो अपनी reading देच, अपनी preparation देच, it will definitely going to give you very good results, and one last announcement, कि, if you are looking for any online IELTS classes, then, अपना नेक्स बेच स्टार ओरेया बाच चाल दी, निचे देचे नम्रां ते, you can contact and WhatsApp भी कर सकते हूं, to get more details about the classes, so, that's it for the video, thank you so much for watching,